हेलो एब्रीवन वेलकम और वेलकम बैक तो मैं चैनल तो आज पर स्टार्ट करांगे चैप्टर नमबर थ्री माई एजुकेशनल आउट्लोग तैट इस रेटन बाई आर्के नरायन सो बहुत ही इंपोर्टेंट ऐसी है इस तो पहला जड़ा पाच चैप्टर किता सी ना दर टीचर तैट इस रेटन बाई रविंद नाटे गो तो थोड़ा थोड़ा मैच करते क्योंकि उदे विछ वी एजुकेशन दे टीचर दिया क्वालिटीज दी जिकर किता क्या सी क्यों बहुत इंपोर्टेंट इंट्रस्टिंग वीडियो होन वाला है सो वीडियो नो एंड तक देख्या करो अते नाल ही चैनल वत्तवाज स्पोर्ट करेया करो विकाज मैनू मोटिवेशन मिल दी है प्लस मैं थोड़ी वीडियो लेके आंदी रहाँ सो डिले थोड़ी जी हो रहे ने वीडियो जी विकाज तौन सब नो बता कि मेरी सर्जड़ी हुई है मेजर सर्जड़ी सी तो दांकर कि थोड़ा मैनू बैटन दिक्कत हुन दिया पॉषिश करांगी के तो अनू चार ऐसे और चार जड़े हैं अपनिया शोर्ट स्टोरीज करवादा क्योंकि फाइफाइ में तो उसी कोई भी स्किप कर सकते हूं तो चार चार जड़िया हैं चार एदे विचो होगी है ने अपनिया इस चैप्टर देना ते फोर चैप्ट आपः फिजिकल एजुकेशन भी जल्दी ही ट्राई करांगे अगर अगर तो पुराणा स्लेबस है तो आड़ा फेरता आपा सेम जड़ा है पायां हुई याने ते जेओगरफी वी जल्दी ही स्टार्ट करांगे ते नाल ही बद्धो बद्धो चैनल लो स्बोर्ट करो ते नाल ही मेंनों भी मोटिवेशन मिलेगी सो स्टार्ट कर दे हैं आज सा वीडियो चैप्टर नूमबर थ्री माई एजुकेशनल आउटलोक देट इस रेटन बाई आरके नरायन सो सब्तो बहना जोदो भी अपपा कोई चीज चैप्टर, स्टोरी, पोम स्टार्ट कर दे हैं तो थोड़े राइटर दे बारे पढ़ना बहुत ज़दा जुरूरी है वैसे ताई पेपर दे बिछ नहीं आना जस्ट क्योंकि अपा इंग्लिश दे विद्यार थियां ठीक है इंग्लिश लेटरेचर दे विद्यार थियां तो ताह करके थोड़े अपानों नौलिश जड़ी है कि होनी बहुत ज़रूरी है कि जिस राइटर दी अपा जड़े है ऐसे स्टोरी पोम पढ़ रहे हैं बट दी ता उस दे बारे सानों नौलिश जड़ी है होनी चाहिए है so R.K.Narayan was very well known Indian author ता इंडिया दे author होई ने R.K.Narayan जड़े बहुत famous होई ने he was also famous for his simple style of writing तो उनने दा जड़ा writing style थी वैसे दा Indian सारे जिनने भी होई ने poet होई ने जड़ा author होई ने writer होई ने ठीक है ता उननने दा writing style जड़ा है इंडियन दा तो उनना दा पुरा नाम की सी रसी पुरम कृष्णा स्वामी So he was one of the greatest English language author English language दे ओहो greatest author रहने बहुत महान He was born on October 10, 1906 in Madras, India तो 1906 वीच इनना दा जनम होयाएगा Madras, India दे विच He belong to a Tamil Brahman family Tamil Brahman family तो belong कर दे His father was a headmaster and mother was a homemaker So his writing career began in the 1930s So his writing career began in the 1930s So his writing career began in the 1930s So his writing career began in 1930 when he started writing short stories for newspapers and magazines So he created the fictional novel Swami and friends 1935 So his writing career began in 1935 in 1935 So his writing career began in 1935 So his writing career now has been written by Swami and friends He always wanted to write the fiction novel So his writing career began as a writer in 1935 नावल वा सेट इन दा फिक्षनल टाउन ओफ मालगुडी नाम ता करीबबन कफी सारी यह इन दिया रैटिंग से विछ जड़ा है गा आर के नाने नावल जड़ा है गा टाउन दा जिकर पिंद केलो टाउन दा केलो ना वकवक बुक से विच लग लग देता हुए कि कभीले स पिंद केलो टाउन दा जिकर आर के लिए थी ता मालगुडी टाउन दा फिक्षनल टाउन थी खिंद केता हुए ता ओधे विची इननने सारे अपने जड़े हैं नौवल दिया स्टोरी जड़ा हो यह होर्स टोरी कहलो इननने मतलत भी दा नाम जड़ा जड़ा सी उननने फ जड़ा तौनू जड़ा है सिक्समेस्टर देविच लग गया है वैसे बिटो नहीं पता के तौनू आएगा के नहीं आएगा टे दा गाइडस जड़ा है इननने नव विच भी आनने आपन जड़ा ही कि दा हुच छिड़ों दे ने मालकुडी नाम दे ताउन दा जिकर इन वासंब्स, और गयां उप audi ज्यादा सि प्रकेटर हुंदे सी और मुझ। weappoti अब ऀंडियो ज्यादा दो ऑफी हां। यह जो भी लिख दे थी बहुत एच्छा लिख देसी, तह बहुत ही प्यार उना नो देता जान लगए, बड़ी रिस्पेक्ट उना देती जान लगी, यह रोड नूमरॉस नॉबल्स बहुत सारे नोबल्स लिखने हैं, शोर्ट स्टोरी जेते हैं, एसे लिखेने, he presented a Vivid Variety and Colors of Indian society तो उनने बहुत ही जादा आपका सकते कि Vivid Variety जड़ी है पेशकिती है Colorful साढ़ी सामने जड़ी है पिक्चर्स जित जे शिते हैं Indian society था क्योंकि उनना दे जो भी इसी short stories पढ़ देने पढ़ देया या फिर शी novels पढ़ देया सानो बिलकुल नेचर दे बिलकुल करीब नेना दिया सोड़ी से इंडियन सोसाइटी उस टैम पिडियड दे जड़ी सी ओधे बारे भी सानो पता लगता है तब मेजर नो टेबल वर्क्स होना दे केड़े ने पिछे भी बोलके आती है स्वामी एंड फ्रेंड्स दे डाक रू इस टाइल वस ग्रेसफूल एंड सिंपल ग्रेसफूल स्टाइल सी ही वन अनी अवार्स बहुत सारे अवार्स इनन ने जितने साहित अकादमी अवार्स जितने है फिलम फेर अवार्स जितने है पदम भूशना अवार्स जितने है और मैनी मोर होर भी काफी सारे ठीक है उने So, he died on 13 May 2001, 2001 दे विच ओना दे हाँ थो है तेरा माई नो, इंचनाई at the age of 1904. So, हुन स्टार्ट कर दिया है, अपा समरी of the essay, My Educational Outlook. ठीक है, एक होर चीज है, बहुत सारे बच्चे टेड़े ने, बहुत सारे चैनल्स तो जड़ी है, कि स्टड़ी करने कोषिश का रहे हैं ता, Students एक होर चीज है कि, गाइड दे विचे सारे ही नोर्स जड़े ने, Trustful, Trustworthy नहीं हो दे हैं, कि बहुत सारे टीचर्ज ने नवा नवा चैनल्स टार्ट किता है, टिक हैregud लाइट रेट रियुद्で सेवा धितता हूए है। सब्जेक्ट इनने स्टार्ट किते हैं तो अगर आपनी थिंकिंग यूज कार दियो दो तिन बुक्स पार दियो वह तो हुनों जड़ा है नॉलज मिलेगी वह तुसी अगर पेपर्च अलाग तो लिख के आउंगे तत्थुन माक्स मिल रहां अगर तुसी डिक्टो गाइड इनना जदा गलतियां हुन दिया ने बहुत सरी मिस्टेक्स हुन दिया तो गाइड वाले जड़े ने अपना एडिटिंग नहीं कर दे काफी काफी साल सेम सेम गाइड चल दिया रहें तो एस करके थोड़ा जड़ा हैगा इनना चीज़ा तो बचो वह सारे बच्चे ज़ड Summary of the essay My Educational Outlook So My Educational Outlook is an influential essay written by R.K.Narayan R.K.Narayan तो बहुत ही जड़ा influential essay है Because इदिना बहुत influence पया सी बहुत प्रभाफशाली है जड़े ने ऐसे लिख्या सी So in this essay R.K.Narayan provides a critical examination Critical examination की हुए है जदो उसी किसे चीज़ा critical examine कारते है ठीक है अलोज ना करड़ी निंदा कर दे है उस चीज़ी So किस चीज़ी निंदा करते है Indian education system दी क्योंकि पार्ती जड़ी अपनी सिख्या पढ़ना ली है ओहुदे विच काफी सारे दोश ने, डिफेक्स ने ता इधा critical examination किता है R.K.Narayan ने So he has drawn insights from his personal experiences and observation ता उनने ए सारी insights मतलब जड़े दिरिष्टे सनुन दिखाए ने ता ए कितो दिखाए ने अपने personal तर जर्बे दसे ने आते अपना personal जड़ा है, observation जड़ा है, नरिखन जड़ा है जयो भी उनना ने देख्या है, ठीक है, प्रिखन किता, नरिखन किता ओ दे बारे दसे ने, जो उनना ने महसूस किता जिंदीकी दे दर जर जर पे दे विच अपनी education system दे थरू, ओहो अपना time period जाद कर दे केंदे भी जड़ा time period जो बिल्कुल बोरिंग सिगा वराइटी दी इज़े विच जड़ी सी, कमी हूं दी सी, that was boring and limited, बिल्कुल बोरिंग सिगा उबाऊ सिगा ते limited, सीमत सिगा ठीक है, देर वार रोट लर्निंग, तद अधो की सिगा रोट लर्निंग, रट्टाफिकेशन दे हुते, जोर दे जन दी सी, क्रैमिंग दे हुते, emphasis was given on memorization and understanding, ते, सिर्फ और सिर्फ एक एजन दसी का, जिन तु सी याद करो, ठीक है, मेमरी दे विच जाद करो, रट्टाफिकेशन दे नाल जड़ा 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 so the writer also criticizes the rigid hard structure of Indian system that only provides the limited curriculum without considering individual interest and talents of children नंगल कोई ़िफसे की एक फिरिटियाय टाइ قुडने शारहा है कराड़ शकता हृएक सब्वेकरण्पकर्स सब्सक्राइब वल्लाच मतलब॥ सब्सक्राइब ङुकouse कराड़ा लां सब्सक्राइब इंडिविजुल दे इंट्रस्ट नू देखे, टैलेंट नू देखे, बच्चेयां दे जड़ा नीसी पड़ा जन्दा, सिरफ और सिरफ एक लिम्टेड करीकुलम पड़ाया जन्दा सी, हार्ष रिजड स्ट्रक्चर हुंदा सी, इस एजुकेशन सिस्टम आलवेस फोकस अप मेनिफुल नॉलेज दे इंट्रस्ट नू दे जन्दा सी, jshat इस एक डीकिल दे जन्दा सी व conspiracy कर दो by a strict teachers के विदा भी मेरी जडी क्यूरिसिटी है मेरी उत्सोंक्त Χाय मेरी रचनातमक्त है घया हो भी जडी सी कि dampened मतलब दबा इतनी जान धी ऐस टीचर ना देना मतलब भी दबके रहे जान दी सी कि there was a lack of study material study material दे ठाई नी सी बहुत काठ हुए भी ता बहुत सारे दोश ने अपने बारवरगी पड़ाई हजे भी निया होते सिरफ और सिरफ कोई बुक नी लेके जान दे है कि अपा ओधे रिडी है गिया प्रोजेक्टर थू पड़ा होंदे ने पीपीटी थू पड़ा होंदे ने डेली रिडी आए या नमी तो नमी तरिक्षे ना पड़ा होंदा सि he love to explore new things के ना मैंनू चड़ा है प्री नमी कीज़ां एक्सप्लोर करें चे बहुत ही ज्यादा मतलब मजा होंदा सी बहुत प्यार सी मिनू के मैं नम्यनली कीज़ां एक्सप्लोर करां पर साधा करीकुलम जानिकि लेबस जड़ा सी लेके लिम्टर सी रोट लर नि बादो है इंपर्साइज करने कि गहरों के धाटो ऑफ विच्छ में इंपोर्टन्ट रोल कि एड़े है उड़ेयं Pixel ये, इज़ हाली है दोल कि अपकरएभी हा इतनल धैंहीं है टीचर शुट इंस्पाईर करते चोट थे टीचर ऑज युट्ध चुट डूने डीचर अपकेंद ने होने चाहिए जढ़े स्टुट मॉटि वेड करन परेद करन परेद न श्रॉत बनन अनदी इंस्पाईर करन न शुट गाइट स्टुट इंट रूफ गाइड करना देखो discipline तो क्लास चाहिदा है पर एन यह के कला discipline शाशन ही लागू करिये उननों बच्चे नों encourage करना चाहिदा है उननों उत्षाहिद करना चाहिदा है कि ओहो सुतंतर उपदेना सोचन अते road learning नों जड़ा है रटाफिकेशन नो avoid करना दा author आलसो अर्ज होन एहे अर्ज कर देने ठीक है ए साथ अगे जड़ी है अर्ज कर देने that there should be flexible education system के जड़ा है लोड मताबक students दी लोड मताबक जड़े विद्यारती होना दी लोड मताबक होना दी interest मताबक रूची मताबक जड़ा है करिकुलम होना चाहिदा स्लेबस होना चाहिदा है so that it will allow them to explore new things and discover their interests ता करके जड़ा है एनना वधिया करिकुलम होना चाहिदा कि ओ आपना नविया चीजा explore कार सकन आते नाल ही आपनी या रूचियानों भी develop कार सकन discover कार सकने कि ओनना ती जड़ा रूचियाने इंट्रस्ट ने ओ किने आजकल बच्चे आनु कह दे साठेव टाइम दे विच बच्चे आनु ताही नीसी पता हुंदा कि ओनना दे देम फोर रियल वर्ल्ड चेलिंजेस ता असली जड़ा संसार्द ये चलिंजेस है मुश्किलाने ओना दे बारे टीचर्ज नू बच्चया नू प्रिपेर करना चीद है दे शुड टीच तैम यूसफुल स्किल्स आफ डेली लाइफ रोजानना जीवन ओन वाले जड़े भी अपने पैसे अपने पैसे वापस होने है ता केंदे वी ए सारी जड़े बच्चया नू टीचर्ज नू श्कानिया चीदे ये शुड मेक एबल टू सौल्व देर प्रॉब्लम्स ता विद्यार्थियान जड़ा हैगा अपनिया प्रॉब्लम्स जड़िया ने डेली डेली द देस ऐसे ता हुन एना दा जड़ा आर्किन राएंदा ए ऐसे है इसा पैस्नेट प्लै फॉर एन एजुकेशन सिस्टम देट वेल्यू इंडिविजुल्टी क्रेटिविटी एंड प्रेक्टिकल नॉलज ता केंदे भी एजुकेशन सिस्टम दे विच्च ओ एजुकेशन सि जड़ा की अमली गयांदवे ठीक है ते इट इस आ वीजन हुन एक तरह इनने अपना वीजन भी नरायन ने पेश किता है अबाउट एन एजुकेशनल एंवारिमेंट वेर स्टुडेंट सार एंकुरेश्च तू एक्स्प्लोर थेंक क्रिटीकली प्रॉब्लम सॉल्विंग एक अपना परस्पेक्टिव दिता है कि मैच होना के जड़ी एजुकेशनल एक तरह नहीं होनी चाहिए जिदे विच्टूडेंट जड़ेने और एंकुरेज करने चाहिए नहीं कुछ नमा एक्स्प्लोर करन क्रिटीकली किसे चीज नों सोचन ठीक है प्रॉब्लम सोल्व क जो के हो जन ता एदन दा एजुकेशनल एंवार्मेंट केंदा भी मैं वीजन कर दा ठीक है ते एजुकेशन सिस्टम शुड़ी स्टूडेंट और यू कन से चाइल्ड सेंटर्ड ता जड़े भी एजुकेशन सिस्टम में केंदे चाहे होन वाला है चाहे अग्गे वाला है मिल दियां पन्नमे वीडियो देना, आल सो लाइक जरूर करें, कॉमेंट करके वी दस्यों कितना लगया, ते वत वत शेर करें